Welcome to improvise learning point. जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, आज का हमारा टॉपिक है रासायनिक सूत्र कैसे लिखें। तो आज के इस वीडियो में हमने अपनी पूरी कोशिश की है कि जितने भी ज़्यादा से ज़्यादा जो रासायनिक सूत्र हैं, जो कि परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं, उनको एक ही वीडियो में इंक्लूड किया जाए ताकि आप सभी बहुत ही कम समय में उनको याद कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हाइड्रोजन क्लोराइड। हाइड्रोजन क्लोराइड का सूत्र बनाने के लिए हाइड्रोजन का प्रतीक लिख देंगे, क्लोरीन का प्रतीक लिख देंगे, इनके आवेश लिख देंगे और इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करवा देंगे तो हमें हाइड्रोजन क्लोराइड का सूत्र मिल जाएगा। जब H को एक से गुणा करेंगे तो H एक हो जाएगा, Cl को एक से गुणा करेंगे तो Cl एक हो जाएगा। हाइड्रोजन सल्फाइड। हाइड्रोजन सल्फाइड के लिए हाइड्रोजन का सूत्र लिख देंगे, सल्फर का सूत्र लिख देंगे, इनके आवेश लिख देंगे और फिर से इनको गुणा करवा देंगे। तो हाइड्रोजन को दो से गुणा किया तो H2 हो गया और सल्फर को एक से गुणा किया तो S हो गया। तो इस तरीके से फॉर्मूला हो जाएगा H2S। Carbon tetrachloride, इससे आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि ये टेट्रा का मतलब क्या है, आपको सिंपल कार्बन का लिख देना है सूत्र और क्लोरीन का लिख देना है। जितना आवेश कार्बन का होता है वो लिख देना है और क्लोरीन का आवेश लिख देना है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है, आपको फॉर्मूला मिल जाएगा C C L four. Carbon को गुणा किया एक से तो एक कार्बन, क्लोरीन को गुणा किया चार से तो चार क्लोरीन। तो आई होप आपको समझ में आ गया कि आपको करना क्या है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये समझना है कि मैग्नीशियम के ऊपर दो प्लस चार्ज क्यों आया, तो इसके लिए भी हमारे चैनल पर वीडियोस अवेलेबल हैं, आप वहां से आकर समझ सकते हैं कॉन्सेप्ट को कि किसी परमाणु के ऊपर कितना चार्ज आता है और वो कैसे आता है। दूसरा कि जब भी आप, अगर आप चाहें तो इनको ट्रिक से भी याद कर सकते हैं, तो ट्रिक भी हमारे चैनल पर अवेलेबल है, वो भी आप आकर देख सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग है कि जो भी आप अपनी यहाँ बाईं तरफ जो भी आप अपने तत्व लिखेंगे उनके आवेश धनात्मक ही होंगे, ये आपको ध्यान रखना है। और जो भी अपने आप दाएं हाथ की तरफ लिखेंगे, वेट, जो भी आप अपने दाएं हाथ की तरफ तत्व लिखेंगे उनके जो आवेश होंगे वो ऋणात्मक ही होंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। यहाँ बाएं हाथ के तरफ जितने भी आवेश हैं वो सारे धनात्मक हैं, सबके साथ जमा का चिन्ह लगा हुआ है और दाएं हाथ वालों के साथ सबके साथ घटा का चिन्ह लगा हुआ है, ये भी आपको ध्यान रखना है।
तो चलिए next magnesium chloride, magnesium chloride, magnesium लिख दिया, क्लोरीन लिख दिया, इनके आवेश लिख दिए और फॉर्मूला बन गया मैग्नीशियम क्लोराइड का M G C L two. Aluminium oxide A L, फिर यहाँ पे लिख देंगे ओ, क्रॉस मल्टीप्लाई किया इनके आवेश के साथ तो मिल गया A L two O three. Next देखते हैं कैल्शियम ऑक्साइड, बहुत आसान है। कैल्शियम ऑक्सीजन लिख दिया आपने, दोनों का प्रतीक लिख दिया और यहाँ पे जो आवेश है ये दोनों ही बराबर है, तो इस केस में दोनों आपस में कट जाते हैं और आपके पास हो जाता है वन प्लस और वन माइनस। जब इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फॉर्मूला हो जाता है C A O. N A N O three ये है हमारा सोडियम नाइट्रेट, तो सोडियम और नाइट्रेट दोनों का प्रतीक लिख दिया, इनके आवेश लिख दिए, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, मिल गया आपको N A N O three. Calcium hydroxide, फिर से कैल्शियम और हाइड्रोक्साइड का प्रतीक लिख दिया, इनके आवेश लिख दिए, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, मिल गया फॉर्मूला ये। अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, वो क्या है तो देखते हैं। ब्रैकेट का कॉन्सेप्ट है। अब जब भी हमने इस दो से गुणा किया हाइड्रोक्साइड को, तो ये जो दो है ये ऑक्सीजन से भी गुणा होगा और ये दो हाइड्रोजन से भी गुणा होगा, इसलिए हमने यहाँ पे ब्रैकेट लगाया। अब अगर हम बात करें नेक्स्ट में यहाँ सोडियम कार्बोनेट की, तो सोडियम और कार्बोनेट का प्रतीक लिख दिया। अब यहाँ पे भी कार्बन और ऑक्सीजन दो अलग-अलग तत्व हैं, लेकिन इन दोनों को हमें एक से गुणा करना है। जब एक से गुणा करते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे अगर कार्बन एक है, एक से गुणा किया तो एक ही रहेगा, ऑक्सीजन तीन है तो तीन से गुणा किया तो तीन ही रहेगा। ऑक्सीजन तीन है तो एक से जब हम इस ऑक्सीजन को गुणा करेंगे तो ये तीन ही रहेगा, तो यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो जब भी हम किसी ऐसे को, आ, किसी को भी जब एक से गुणा करेंगे तब हमें ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ हमने ब्रैकेट नहीं लगाया, लेकिन यहाँ पे हमने ब्रैकेट लगाया है। क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे दो से गुणा किया। अगर हम एक से गुणा करते हैं तो ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है। अगर हम एक से ज्यादा संख्या से गुणा करते हैं तो ब्रैकेट लगाने की जरूरत है। नेक्स्ट देखते हैं अमोनियम सल्फेट। अमोनियम लिखा, सल्फेट लिखा। अब यहाँ पे हमने अमोनियम को गुणा किया दो से, तो अब दो से गुणा कर रहे हैं अमोनियम को, तो ब्रैकेट लगाना जरूरी है, ब्रैकेट लगा दिया। और यहाँ सल्फेट को एक से गुणा कर रहे हैं तो यहाँ ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये उतना ही रहेगा। किसी भी चीज को एक से गुणा करते हैं तो वो उतना ही होता है, तो इसलिए यहाँ पे ब्रैकेट नहीं लगाया। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अब देखते हैं सोडियम ऑक्साइड, सोडियम ऑक्सीजन का प्रतीक लिख दिया और इनके आवेश लिख दिए, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, फॉर्मूला बन गया Na2O।
Sodium sulphide Na2S, aluminium chloride AlCl3। ये बहुत ही सिंपल है इसलिए मैं इसको ज़्यादा डिस्कस नहीं कर रही हूँ। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, फिर से यहाँ एक बार देख लेते हैं। मैग्नीशियम को एक से गुणा किया तो सिर्फ Mg आ जाएगा। OH को दो से गुणा किया तो ये ब्रैकेट लगाना ज़रूरी है क्योंकि हम यहाँ दो से गुणा कर रहे हैं और दो अलग अलग तत्वों को गुणा कर रहे हैं, इसलिए ब्रैकेट लगाना ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं है कि दो से गुणा करें तो ही ब्रैकेट लगाएं, तीन से, चार से, पाँच से, मतलब एक से ज़्यादा वाली संख्या से अगर हम किसी भी तत्व को गुणा करेंगे और जो कि एक से ज़्यादा तत्व भी हो तो वहाँ ब्रैकेट लगाना ज़रूरी है। अब जैसे एल्यूमिनियम सल्फेट है तो अब यहाँ दो से गुणा कर रहे हैं लेकिन एक ही तत्व को गुणा कर रहे हैं एल्यूमिनियम को, तो यहाँ पे ब्रैकेट लगाना ज़रूरी नहीं है क्योंकि दो तो है लेकिन ये तत्व एक ही है, तो इसलिए यहाँ पे हमने ब्रैकेट नहीं लगाया। लेकिन अगर हम यहाँ बात करें सल्फेट की तो सल्फेट को हम तीन से गुणा कर रहे हैं जो कि एक से ज़्यादा है और यहाँ पे दो तत्व भी हैं तो यहाँ पे ब्रैकेट लगाना ज़रूरी है। तो I hope आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा कहाँ पे ब्रैकेट लगाना है कहाँ पे नहीं लगाना है। नेक्स्ट देखते हैं कैल्शियम क्लोराइड का, तो ये है कैल्शियम और ये है क्लोरीन। तो कैल्शियम का हो जाएगा टू प्लस और क्लोरीन का हो जाएगा वन माइनस, तो वन से इसको गुणा करेंगे तो आ जाएगा हमारा कैल्शियम और क्लोरीन को टू से करेंगे तो आ जाएगा सी एल टू। तो आपको समझ में आ गया। पोटेशियम सल्फेट बहुत आसान है, कर सकते हैं आप। अब यहाँ पे पोटेशियम को हमने दो से गुणा किया है लेकिन ये एक ही तत्व है तो ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है। पोटेशियम नाइट्रेट के एन ओ थ्री बहुत आसान है। कैल्शियम कार्बोनेट सी ए सी ओ थ्री बहुत आसान है। अब आप कहेंगे कि यहाँ पे दो दो है तो ये कहाँ गया, ये आपस में कट गया और बच गया एक और एक। जब आपस में ये गुणा होंगे कैल्शियम को एक से और कार्बोनेट को एक से तो आ जाएगा C A C O three. Copper nitrate, copper और नाइट्रेट। अब कॉपर के ऊपर दो चार्ज होता है, वन प्लस भी होता है, टू प्लस भी होता है, तो इस केस में ये दोनों ही फॉर्मूले सही हैं कॉपर नाइट्रेट के लिए। पहला हो जाएगा सी यू एन ओ थ्री और दूसरा हो जाएगा C U N O three two. तो आपको घबराना नहीं है, ये दोनों ही फॉर्मूले सही हैं। जब कॉपर को यहाँ पे गुणा करेंगे, चलिए नेक्स्ट से देख लेते हैं इस केस को। कॉपर ऑक्साइड, नेक्स्ट जो है हमारा वो है कॉपर ऑक्साइड। तो कॉपर लिखा और यहाँ ऑक्सीजन लिखा, यहाँ एक प्लस है, यहाँ दो प्लस है, तो जब हम मल्टीप्लाई करेंगे पहले केस से तो सी यू टू हो जाएगा और ओ वन हो जाएगा, तो ये आ जाएगा। जब दूसरे केस से हम मल्टीप्लाई करेंगे तब हो जाएगा हमारा Cu2 और O2 लेकिन ये 2 और 2 कैंसिल हो जाएगा और आ जाएगा 1 और 1 तो ओवरऑल हमारा हो जाएगा Cu1 और O भी हो जाएगा हमारा 1 तो इसलिए यहाँ पे हो जाएगा CuO। सोडियम क्लोराइड बहुत ही आसान है, फॉर्मूला हो जाएगा NaCl, सोडियम नाइट्रेट NaNO3 ये भी बहुत आसान है। सोडियम बाइकार्बोनेट भी बहुत आसान है, बस इनके तत्वों के प्रतीक लिखने हैं और इनके आवेश लिखने हैं और गुणा कर देना है, तो फॉर्मूला हो जाएगा NaHCO3। आयरन सल्फाइड, यहाँ पे आयरन और सल्फर लिख देना है। यहाँ पे करना है हमें दो प्लस, यहाँ दो घटा का चिन्ह लगाना है, यहाँ तीन प्लस, यहाँ फिर से दो घटा का चिन्ह लगाना है। अब पहले केस में फॉर्मूला बन जाएगा आपका FeS और दूसरे केस में फॉर्मूला बन जाएगा आपका Fe2 और S3। ये दोनों ही सही हैं, आपको घबराना नहीं है। तो हमने पूरी कोशिश की है कि आपको समझ में आ जाए कि सूत्र कैसे बनाने हैं। अगर आपको आवेश याद करना है तो चाहे ट्रिक से चाहे समझना है तो आप हमारे चैनल पर आकर विजिट कर सकते हैं। अगर कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके डाउट को सॉल्व करें।